नमस्कार, जय हिंद, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Abhyuday Classes UP पर। आई होप आपके लिए वीडियो काफ़ी हेल्पफुल है एंड आपने थंबनेल में देखा ही है। आज की इस वीडियो में हम लेसन प्लान यानी कि पाठ योजना, जो कि हमारा लेसन प्लान पर ये फोर्थ वीडियो है, जैसा कि आप यहाँ पर पाठ योजना फोर्थ देख भी सकते हैं। तो ये हमारा फोर्थ वीडियो है और फर्स्ट वीडियो में हम Civics के लेसन प्लान जिसका प्रकरण था राष्ट्रध्वज, जो हमारा फर्स्ट पाठ योजना था वो राष्ट्रध्वज पर था। सेकेंड पाठ योजना हमारा मौलिक अधिकार तथा थर्ड पाठ योजना हमारा शार्क यानी कि दक्षेश पर था। और ये हमारा जो फोर्थ पाठ योजना है वह हमारा संयुक्त राष्ट्र संघ पर है, ठीक है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, प्लीज़ एक बार से जाकर ज़रूर देख लें। और उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी आगे वीडियोज आए वो आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा जो प्रकरण है आप यहाँ पर देख सकते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि पाठ योजना लिखते कैसे हैं। तो सबसे पहले आप हेडिंग डालेंगे पाठ योजना, जैसा कि यहाँ पे हमने लिखा हुआ है आप देख सकते हैं। उसमें ये हमारा पाठ योजना फोर्थ है, आपका जो पाठ योजना संख्या होगा आप वो आप यहाँ पर लिखेंगे। फिर लिखेंगे छात्राध्यापक या छात्राध्यापिका का नाम, फिर लिखेंगे विद्यालय, यहाँ पर हमने विद्यालय का नाम लिखा हुआ है। और अच्छे से समझने के लिए आप पिछली वीडियो देख सकते हैं जिसमें हमने अच्छे से समझाया हुआ है कि कैसे छात्राध्यापिका या छात्राध्यापक का नाम लिखते हैं और विद्यालय का नाम कब और कहाँ लिखते हैं, ठीक है। तो उसके लिए आप पिछली वीडियो देख सकते हैं ताकि आपको अच्छे से ये वीडियो क्लियर हो, अच्छे से समझ में आए, ओके। फिर आप एक कॉलम बनाएंगे जिसमें लिखेंगे दिनांक, कक्षा, वर्ग, विषय, कलांश, अवधि। कक्षा, जिस कक्षा को आप पढ़ाएंगे वो आप लिखेंगे यहाँ पे। जैसे ये संयुक्त राष्ट्र संघ हमारा आप कक्षा एट में पढ़ा रहे हैं, कक्षा एट में ये है तो आप यहाँ पे कक्षा एट लिखेंगे। फिर आपका जो वर्ग होगा वो आप लिखेंगे, जैसे यहाँ पर वर्ग अ है, अ लिखा हुआ है, विषय नागरिक शास्त्र, कलांश तथा अवधि यहाँ पे जैसा आप देख रहे हैं चालीस मिनट लिखा हुआ है, ठीक है। फिर आप प्रकरण लिखेंगे, उसमें आप लिखेंगे संयुक्त राष्ट्र संघ। तो आज का हमारा प्रकरण क्या है, संयुक्त राष्ट्र संघ, ओके। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब आप हेडिंग डालेंगे सामान्य उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य में लिखेंगे पूर्ववत। इस पर भी हमने वीडियो पिछली वीडियो में ये बताया कि पूर्ववत कब और कहाँ लिखना है और सामान्य उद्देश्य कैसे लिखना है। उसके लिए आपको पिछली वीडियो देखनी पड़ेगी, जो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप प्लीज़ एक बार जाकर देख लीजिएगा ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो। पिछले वीडियो दक्ष यानी कि सार्क में मैंने अच्छे से सामान्य उद्देश्य को समझाया हुआ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप लिख देंगे सामान्य उद्देश्य पूर्ववत। जैसा कि आपने सामान्य उद्देश्य हमने पहले पाठ्य योजना में लिख चुके हैं तो आप यहाँ पर सेकेंड थर्ड से पूर्ववत लिखेंगे सामान्य उद्देश्य, ओके। उसके बाद आप हेडिंग डालेंगे अनुदेशात्मक उद्देश्य या विशिष्ट उद्देश्य। इसमें आप फिर हेडिंग डालेंगे ज्ञानात्मक उद्देश्य। इसमें आप लिखेंगे जैसा कि फर्स्ट छात्र संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में बता सकेंगे, सेकेंड छात्र संयुक्त राष्ट्र संघ के अंगों के बारे में बता सकेंगे, ओके। इतना क्लियर है।
अब आगे देखते हैं हम। अब सेकेंड जो विशिष्ट उद्देश्य में आप हेडिंग लिखेंगे वो लिखेंगे बोधात्मक उद्देश्य, जिसमें आप लिखेंगे फर्स्ट, छात्र संयुक्त राष्ट्र संघ के उद्देश्य बता सकेंगे, छात्र संयुक्त राष्ट्र संघ का वर्णन कर सकेंगे। ओके, फिर आप हेडिंग डालेंगे जो अनुदेशात्मक उद्देश्य या विशिष्ट उद्देश्य में जो हमारा थर्ड हेडिंग होगा वो होगा क्रियात्मक उद्देश्य। उसमें आप लिखेंगे फर्स्ट, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है छात्र संयुक्त राष्ट्र संघ का चित्र बना सकेंगे। सेकेंड, छात्र संयुक्त राष्ट्र संघ की भाषा की सूची बना सकेंगे। ओके, अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम लिखेंगे, हेडिंग डालेंगे सहायक सामग्री, जिसमें आप लिखेंगे विश्व मानचित्र। सहायक सामग्री में क्या लिखेंगे? विश्व मानचित्र। ओके, उसके बाद हेडिंग डालेंगे पूर्व ज्ञान, जिसमें लिखेंगे छात्र संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं। ओके, इतना क्लियर है? आई होप इतना आपको समझ में आ रहा होगा और आ गया होगा। ओके, अब हम आगे देखते हैं, आगे बढ़ते हैं प्रस्तावना प्रश्न पर। अब आप हेडिंग डालेंगे प्रस्तावना प्रश्न। जैसा कि हमने अपने पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं हम कि सब कॉलेज के अलग-अलग रूल होते हैं। अगर आपके कॉलेज में यहाँ पर प्रस्तावना प्रश्न लिखकर ये कॉलम बनाना होगा तो आप प्रस्तावना प्रश्न हेडिंग डालेंगे, फिर ये कॉलम बनाएंगे। अगर आप में नहीं होगा कि प्रस्तावना प्रश्न हेडिंग डाल के नहीं बनाना है तो आप ऐसे कॉलम बनाएंगे जैसे यहाँ पर बनाया हुआ है। ओके, तो चलिए देखते हैं प्रस्तावना प्रश्न कैसे हम कॉलम बनाएंगे और कैसे लिखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कॉलम बनाना है जिसमें लिखना है क्रम संख्या, छात्राध्यापक कथन, फिर छात्र या छात्रा कथन लिखेंगे। उसमें आप प्रश्न जो करेंगे छात्रों से वो लिखेंगे छात्राध्यापक कथन में। जैसे कि आपने प्रश्न किया विश्व स्तर पर होने वाले युद्ध को क्या कहते हैं, छात्र या छात्रा कथन में लिखेंगे विश्व युद्ध। ओके, जो छात्रों ने उत्तर दिया उसे आप छात्र या छात्रा कथन में लिखेंगे। उसके बाद आप फिर सेकेंड क्वेश्चन जो करेंगे वो होगा अब तक कितने विश्व युद्ध हुए हैं, छात्र कथन में लिखेंगे दो। फिर आप थर्ड क्वेश्चन करेंगे द्वितीय विश्व युद्ध के बाद विश्व में शांति बनाए रखने के लिए किस संघ को बनाया गया, छात्र कथन में आप लिखेंगे संयुक्त राष्ट्र संघ। फिर आप फोर्थ क्वेश्चन करेंगे संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में आप क्या जानते हैं, छात्र या छात्रा कथन में हो जाएगा मौन या समस्यात्मक। ठीक है, तो ये था हमारा प्रस्तावना प्रश्न, जिसे आप जैसा आपके कॉलेज में होगा वैसा आप करके लिख सकते हैं। ओके, अब हम आते हैं उद्देश्य कथन पर। अब हम डालेंगे उद्देश्य कथन हेडिंग, उसमें हम लिखेंगे छात्रों आज हम संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में विस्तृत अध्ययन करेंगे। ओके, तो अब हम आगे बढ़ते हैं प्रस्तुतिकरण। उद्देश्य कथन के नीचे आप फिर हेडिंग डालेंगे उद्देश्य कथन के बाद प्रस्तुतिकरण। इसके लिए भी हमने अपने पिछले वीडियो में डिस्कस कर लिया है कि आपको ये कैसे लिखना है, तो आप प्लीज़ उसे एक बार लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर जरूर देख ले ताकि ये वीडियो आपको अब अच्छे से समझ में आए। ठीक है, तो प्रस्तुतिकरण लिख लेंगे, उसमें हम एक कॉलम बनाएंगे जिसमें लिखेंगे क्रम संख्या, फिर लिखेंगे शिक्षण बिंदु, फिर लिखेंगे छात्राध्यापक कथन, छात्र कथन या छात्रा कथन, फिर लिखेंगे श्यामपट्ट कार्य, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं।
ओके, अब हम लिखेंगे शिक्षण बिंदु में आप लिखेंगे, जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ नहीं है, छूट गया है शायद। यहाँ पर लिखेंगे संयुक्त राष्ट्र संघ। शिक्षण बिंदु में आप लिख देंगे संयुक्त राष्ट्र संघ। फिर आप छात्र अध्यापक कथन या छात्र अध्यापिका कथन में जो फ़र्स्ट क्वेश्चन लिखेंगे वो लिखेंगे राष्ट्रीय संघ की स्थापना कब हुई, ठीक। फिर लिखेंगे आप छात्र या छात्रा कथन में 10 जनवरी 1920 को, ठीक है। उसके बाद जो आप सेकंड क्वेश्चन करेंगे छात्र अध्यापिका या छात्र अध्यापक कथन में लिखेंगे संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई। छात्र कथन या छात्रा कथन में लिखेंगे मौन या समस्यात्मक लिख देंगे। उसके बाद हम स्पष्टीकरण लिखेंगे, जिसमें आप स्पष्टीकरण हेडिंग डालेंगे, उसमें लिखेंगे संसार में अनेक देशों की बर्बादी विश्व युद्ध के बाद देखा गया तो यह निर्णय लिया गया कि भविष्य में ऐसे युद्ध न हो। संसार में शांति और सुरक्षा बनाए रखने के लिए सबसे पहले राष्ट्रीय संघ तथा उसके इस लक्ष्य से विफल होने के बाद संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को की गई। शुरू में इस संघ में केवल इक्यावन राष्ट्र सदस्य थे, जिसमें भारत भी जिसमें भारत भी था। वर्तमान में इस संघ में एक सौ तिरानवे सदस्य हैं, ठीक है। या आप छात्राध्यापिका कथन या छात्र कथन में लिखेंगे। उसके बाद छात्र कथन में आपने यहाँ पर मौन लिख दिया है। फिर आप लिखेंगे श्यामपट्ट कार्य में जो आपने श्यामपट्ट लेखन किया है या श्यामपट्ट कार्य किया है वो आप श्यामपट्ट कार्य में लिखेंगे, जैसा यहाँ पर लिखा हुआ है 24 अक्टूबर 1945, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं। अब हमारा जो सेकंड शिक्षण बिंदु होगा वो हम देखते हैं, यहाँ पर लिखेंगे सेकंड शिक्षण बिंदु संयुक्त राष्ट्र संघ के उद्देश्य, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र संघ के उद्देश्य आप सेकंड शिक्षण बिंदु यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद आगे हम बढ़ते हैं, उसमें पहला क्वेश्चन लिखेंगे छात्राध्यापिका कथन या छात्र कथन में संयुक्त राष्ट्र संघ के क्या उद्देश्य हैं। यहाँ पर हमने शिक्षण बिंदु जैसा कि बताया संयुक्त राष्ट्र संघ के उद्देश्य लिखेंगे, ठीक है। उसमें पहला क्वेश्चन ये लिख देंगे। फिर छात्र कथन में लिखेंगे विश्व में शांति और सुरक्षा बनाए रखना, ओके। उसके बाद हमारा जो सेकेंड क्वेश्चन होगा छात्राध्यापिका कथन या छात्राध्यापक कथन में जो लिखेंगे वो है संयुक्त राष्ट्र संघ के घोषणा पत्र के अनुसार क्या उद्देश्य हैं, ओके। उसमें छात्र या छात्रा कथन में मौन हो जाएगा या समस्यात्मक हो जाएगा। फिर स्पष्टीकरण देंगे, उसमें लिखेंगे फर्स्ट जो होगा अंतर्राष्ट्रीय शांति व सुरक्षा बनाए रखना, सेकेंड राष्ट्रों के बीच मैत्रीपूर्ण संबंधों को बढ़ावा देना, और आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक समस्याओं को हल करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को सुनिश्चित करना तथा फोर्थ सभी लोगों के मौलिक अधिकारों को मान्यता देना। ये हम लिख देंगे छात्राध्यापिका कथन या छात्राध्यापक कथन में ये लिखेंगे। उसके बाद हम श्यामपट्ट कार्य पर आते हैं। श्यामपट्ट कार्य में आप ये इतना लिख देंगे जैसा कि आपने स्पष्टीकरण में लिखा है वो आप श्यामपट्ट कार्य में लिखेंगे, ओके। अब हम आगे देखते हैं, जो हमारा थर्ड शिक्षण बिंदु है वह है संयुक्त राष्ट्र संघ के अंग।
अब इसमें हम देखते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन जो आप लिखेंगे छात्राध्यापक कथन या छात्राध्यापिका कथन वाले कॉलम में, वो लिखेंगे संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने अंग हैं, ठीक है। छात्र कथन में लिखेंगे या छात्रा कथन में छः। फिर आप लिखेंगे सेकेंड जो क्वेश्चन होगा, संयुक्त राष्ट्र संघ के अंगों के नाम बताइए। छात्र या छात्रा कथन में लिखेंगे मौन या समस्यात्मक लिख देंगे। अब यहाँ पर स्पष्टीकरण हेडिंग डालेंगे, इसके नीचे हम संयुक्त राष्ट्र संघ के अंगों के बारे में बताएंगे, जिसमें लिखेंगे संयुक्त राष्ट्र संघ के छह अंग हैं। उसमें पहला जैसे लिखा है यहाँ पर, पहला महासभा, सेकेंड सुरक्षा परिषद, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, न्याय परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय तथा छठा जो हो जाएगा हमारा वो हो जाएगा सचिवालय। ओके, उसके बाद हम लिखेंगे श्यामपट्ट कार्य में जो आपने यहाँ पर लिखा हुआ है वो आप यहाँ पर श्यामपट्ट कार्य में लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम आगे देखते हैं। अब हम देखते हैं फोर्थ जो हमारा शिक्षण बिंदु है, संयुक्त राष्ट्र संघ के ध्वज। उसमें हम छात्राध्यापक कथन या छात्राध्यापिका कथन में जो लिखेंगे क्वेश्चन, वो लिखेंगे राष्ट्रीय ध्वज के बारे में बताइए। छात्र कथन या छात्रा कथन में लिखेंगे राष्ट्रीय ध्वज में तीन रंग केसरिया, सफेद और हरा रंग होता है, जिसमें सफेद रंग के बीच में चक्र बना होता है, ठीक है। उसके बाद हम लिखेंगे जो सेकंड क्वेश्चन हमारा है, संयुक्त राष्ट्र के ध्वज के बारे में बताइए। छात्र या छात्रा कथन में लिख देंगे मौन या समस्यात्मक। उसके बाद हम लिखेंगे स्पष्टीकरण देंगे, तो हम लिखेंगे स्पष्टीकरण। उसमें हम लिखेंगे संयुक्त राष्ट्र के ध्वज को 7 दिसंबर 1946 को अपनाया गया, जिसका अनुपात यहाँ पर आप अनुपात लिख देंगे। उसके बाद राष्ट्र ध्वज, उसकी पृष्ठभूमि नीले रंग की होती है, ये सब आप लिख देंगे, ठीक है। जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि उसकी पृष्ठभूमि नीले रंग की होती है, जिस पर सफ़ेद रंग में संयुक्त राष्ट्र का प्रतीक बना होता है, जिसमें वर्ल्ड मैप, ये सब आप लिख देंगे। वर्ल्ड मैप जो दो जैतून शाखाओं से घिरा होता है, ये सब आप स्पष्टीकरण में लिख देंगे। उसके बाद आप श्यामपट्ट कार्य में लिख देंगे, जो आपको श्यामपट्ट कार्य करते हैं वो आप श्यामपट्ट कार्य में लिखते हैं। यहाँ पर जैसे लिखा हुआ है सात दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस, ये सब आप श्यामपट्ट कार्य में लिख देंगे। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। गाइस ये वीडियो काफ़ी बड़ी हो रही है। शिक्षण बिंदु यहाँ पर हम पांचवें शिक्षण बिंदु पर आ गए हैं। आपको जितनी शिक्षण बिंदु सही लगे, जितनी में सुविधा हो, आपको आपके कॉलेज में जितने शिक्षण बिंदु लिखने हो आप इसमें से देखकर लिख लीजिएगा। जैसा कि यहाँ पर पांचवा जो हमारा शिक्षण बिंदु संयुक्त राष्ट्र की भाषाएं हैं, ठीक है, जो आपको इंपॉर्टेंट लगे वो आप लिखिएगा, जो नहीं लगे वो आप इसमें स्किप कर सकते हैं। ओके, ये वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है, इसीलिए अब हम इसे शॉर्ट में देखते हुए चलेंगे। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि आप अच्छे से लिख सकें। अब हम इसमें देखते हैं जो हमारा फिफ्थ, जो आप यहाँ पर देख सकते हैं संयुक्त राष्ट्र की भाषाएं हैं हमारा शिक्षण बिंदु। उसमें हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन होगा अपने देश की राजभाषा क्या है, छात्र कथन या छात्रा कथन में लिखेंगे हिंदी। उसमें आप फिर सेकंड क्वेश्चन पूछेंगे संयुक्त राष्ट्र संघ की भाषाएं क्या हैं, छात्र या छात्रा कथन में मौन हो जाएगा। फिर आप यहाँ पर स्पष्टीकरण देंगे कि संयुक्त राष्ट्र संघ की भाषाएं हैं। जैसे यहाँ पर स्पष्टीकरण हेडिंग लिख के हमने लिखा है संयुक्त राष्ट्र की छह भाषाओं को राजभाषा के तौर पर स्वीकृत किया गया है, ठीक है। उसकी छह भाषाएं यहाँ पर हैं, आप लिख सकते हैं, जैसे अरबी, चीनी, अंग्रेजी, फारसी, रूसी और स्पेनी है।
ओके, परंतु इनमें केवल दो भाषाओं को संचालन भाषा माना जाता है, जैसे अंग्रेजी और फ्रांसीसी। ये आप अपने स्पष्टीकरण में लिख देंगे। यहाँ पर आप श्यामपट्ट कार्य में लिख देंगे, ये छह भाषाएं आप श्यामपट्ट कार्य में लिख देंगे, अरबी, चीनी, अंग्रेजी, फ्रांसीसी, रूसी, स्पेनी, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं मूल्यांकन के प्रश्न या पुनरावृत्ति के प्रश्न या मूल्यांकन प्रश्न। आपको जो सुविधा लगे आप वो हेडिंग डालें। जैसे यहाँ पर लिखा है मूल्यांकन प्रश्न, उसमें हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन होगा, जो हम मूल्यांकन के प्रश्न करते हैं वो मूल्यांकन प्रश्न में लिखते हैं, जिसमें हमारा फर्स्ट प्रश्न है या फर्स्ट क्वेश्चन है वह है संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई। फिर सेकेंड है संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने अंग हैं। थर्ड, संयुक्त राष्ट्र संघ के ध्वज का अनुपात क्या है। फोर्थ हमारा जो है संयुक्त राष्ट्र की कितनी आधिकारिक भाषाएं हैं, जैसा कि हमने अभी आगे पढ़ा वो हमारा मूल्यांकन प्रश्न हम लिख देंगे। उसके बाद हम लिखेंगे गृह कार्य, हेडिंग डालेंगे जिसमें हम लिखेंगे बच्चों कल सभी लोग संयुक्त राष्ट्र संघ चित्र बनाकर लेख लिखकर लाएंगे। ओके, इतना क्लियर है। I hope आपको आज की वीडियो समझ में आई हो, काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल हो। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप ज़रूर सब्सक्राइब करें Abhyuday Classes UP को। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दे। Thank you.